इस वीडियो में हम सीखेंगे addition and subtraction of three fractions यानि three fractions की addition और subtraction के बारे में सीखेंगे एक example ले लेते हैं example है 1 by 7 इसमें हमने plus करना है 3 by 7 और 4 by 7 को ये तीनों क्या हैं? like fractions हैं क्योंकि इनके denominator same है ये तीनों like fractions हैं तो इनको जमा करना बहुत असान है किस तरह से जमा करेंगे? denominator को एक ही दफ़ा लिखेंगे क्योंकि ये same है और numerator को आपस में जमा करेंगे 1 plus 3, 4 4 plus 4, 8 तो 1 by 7 plus 3 by 7 plus 4 by 7 का जवाब आया 8 by 7 अब एक और मिसाल ले लेते हैं अब क्योंकि ये लाइक फ्रेक्शन है 4 by 5 और इस में से हमने सब्ट्रेक्ट करना है 2 by 5 को और 1 by 5 को 4 by 5 minus 2 by 5 minus 1 by 5 अब क्योंकि ये भी लाइक फ्रेक्शन हैं तो denominator as it is आ जाएगा 5 और numerator को आपस में सब्ट्रेक्ट करेंगे तो 4 में से 2 को सब्ट्रेक्ट किया तो क्या बचा 4 minus 2 2 रह गया और 2 में से जब 1 को सब्ट्रेक्ट किया तो क्या आएगा 1 आ जाएगा तो इसका जवाब आया 1 by 5 एक और मिसाल देखते हैं 10 by 12 plus 2 by 3 plus 4 by 6 अब हमने इनको जमा करना है यह unlike fractions हैं इनके denominators मुक्तलिफ हैं तो पहले इनका LCM ले लेते हैं 12, 3, 6 क्योंकि हमने denominators को same बनाना है उसके बगेर हम plus नहीं कर सकते हैं 2 से इनको डिवाइड करते हैं 2, 6, 12 3 ऐसे आ जाएगा और 2, 3, 6 अब 3 से करते हैं 3, 2, 6 3, 1, 3 और 3, 1, 3 अब 2 से करेंगे 2, 1, 2 और 1, 1 तो इस तरह से हमने डिवाइड करना जब तक यह सारे 1, 1 ना हो जाएं इसके बाद इनको मल्टिप्लाई करेंगे 2 मल्टिप्लाई बई 3 6 आ जाएगा और 6 मल्टिप्लाई बई 2 12 तो LCM क्या है? 12 है यहाँ पे लिखते हैं 10 बई 12 यह एज़िटिस आ जाएगा क्यूंकि इसको 12 बनाने की जरूरत नहीं है यह पहले ही 12 है प्लस अब हमने 3 को 12 बनाना है यह है 2 बई 3 तो 3 को किस से मल्टिप्लाई करें कि 12 आ जाए 3 को 4 से मल्टिप्लाई करेंगे तो 12 आ जाएगा अब हम 2 को भी सेम नंबर से मल्टिप्लाई करेंगे क्यूंकि नियूमेरेटर और डिनॉमेरेटर दोनों को सेम नंबर से मल्टिप्लाई करना होता है अब यहाँ पे है six denominator में और numerator में है four अब हमने six को भी twelve बनाना है तो किस से multiply करें? two के साथ तो numerator को भी हम two से multiply कर देंगे अब इसको नीचे लिख लेते हल करके twelve और यह ten as it is आ जाएगा plus three multiply by four, twelve आजाएगा twelve or two multiply by four eight आजाएगा plus six multiply by two twelve or four multiply by two eight आजाएगा अब यह like fractions बन गए हैं तो इनको plus करना असान है हम किस तरह से plus करेंगे? denominator को as it is लिख लेंगे जो की है twelve और numerator को आपस में जमा करेंगे 10 प्लस 8 18 आजाएगा और 18 प्लस 8 18 प्लस 8 8 प्लस 8 16 आजाएगा और 1 प्लस 1 2 तो 18 प्लस 8 आजाएगा 26 तो जवाब हमार पास आया 26 बाई 12 तो जब हमने प्लस किया 10 बाई 12 में 2 बाई 3 और 4 बाई 6 को तो जवाब आया 26 बाई 12 एक और मिसाल देखते हैं 8 बाई 10 इसमें हमने प्लस करना है sorry माइनस करना है इसमें से 2 बाई 4 माइनस 1 बाई 5 ये तीन फ्रेक्शन से इनको हमने क्या करना है सब्ट्रेक्ट करना है अगेन ये अनलाइक फ्रेक्शन से इनके डिनॉमिनेटर्स मुक्तिलिफ हैं तो सबसे पहले LCM लेंगे 10 4 और 5 का 2 से करते हैं 2 5s are 10 2 2s are 4 और 5 as it is आजाएगा फिर 5 से करते हैं 5 1s are 5 2 ऐसे आजाएगा और 5 1s are 5 2 से करेंगे 2 1s are 2 और 1 तो इस तरह से ये सारे 1 1 आगए हैं अब हम इनको मल्टिप्लाई करते हैं 2 5s are 10 और 10 मल्टिप्लाई बए 2 20 आजाएगा तो इसका मतलब हमने इन इन डिनॉमिनेटर को क्या बनाना है 20 सबसे पहले है 10 10 को किस चीज से मल्टिप्लाई करें कि 20 आजाए और नियुमिनेटर इसका 8 है ये फ्रेक्शन है 8 बए 10 तो 10 को अगर हम मल्टिप्लाई करें 2 के साथ तो 20 आजाता है तो इसलिए अब हम 8 को भी सेम नंबर से मल्टिप्लाई करेंगे 8 मल्टिप्लाई बए 2 माइनस ये है 2 बए 4 डिनॉमिनेटर में है 4 और नियुमिनेटर में है 2 इन दोनों को हमने मल्टिप्लाई करना है 4 को किस से मल्टिप्लाई करें 5 से क्यूंकि 4 को 5 से मल्टिप्लाई करने से 20 आता है तो numerator को भी 5 से multiply करेंगे minus last fraction है 1 by 5 denominator में है 5 और numerator में है 1 5 को भी हमने multiply करना है और same उसी से 1 को भी करना है 5 को किस से multiply करें कि 20 आ जाएं 4 से 5 4s are 20 तो 1 को भी हम 4 से multiply करते हैं अब इसको solve करें 10 multiply by 2 20 आ जाएगा और 8 multiply by 2 16 minus 4 multiply by 5 20 और 2 multiply by 5 10 minus 5 multiply by 4 20 आ जाएगा और 1 multiply by 4 4 आ जाएगा अब यह denominator सेम हो गए हैं यानि यह like fractions बन गए हैं तो इनको हम सब्ट्रक्ट कर सकते हैं denominator as it is आ जाएगा 20 numerator को आपस में subtract करके लिखना पहले करेंगे 16 में से 10 को minus करेंगे तो क्या आ जाएगा 6 आ जाएगा और फिर हम 6 में से 4 को minus करेंगे तो 6 minus 4 2 आ जाएगा तो यहाँ पर numerator क्या बनेगा 2 तो यह आगया fraction 2 by 20 इसका मतलब जब हमने 8 by 10 में से minus किया 2 by 4 और 1 by 5 को तो क्या जवाब आया 2 by 20 इस तरह से हम 3 fractions को आपस में subtract कर सकते हैं आज हमने सीखा addition and subtraction of 3 fractions